हमारा क्या है? एबंडन। एबंडन की बात करें तो इसका मतलब होता है त्याग देना। जब हम किसी चीज़ को गिव अप कर देते हैं उसके लिए जो है एबंडन का यूज़ होता है। इसके Synonyms की बात करें तो गिव अप हो जाएगा, रिजेक्ट हो जाएगा, रिनाउंस हो जाएगा, ड्रॉप हो जाएगा, डिजर्ट हो जाएगा, क्विट हो जाएगा, फॉरसेक हो जाएगा, लीव हो जाएगा, फॉरगो हो जाएगा, सरेंडर हो जाएगा, वोकैट हो जाएगा। ये सब जो है इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट Synonyms बनेंगे। ये सारे Synonyms जो है अक्सर आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो ये मोस्ट रिपीटेड Synonyms भी हैं, तो आप लोग को ध्यान में रखना है और चीज़ों को जो है कहीं नोट करते हुए या फिर जो आप स्क्रीनशॉट लेते हुए पढ़िए। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? अबहोर। अबहोर की बात करें तो इसका मतलब होता है घृणा करना। जब हम किसी चीज़ से हेट करते हैं उसके लिए जो है एबहोर का यूज़ होता है। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा डिसडेन हो जाएगा, हेट हो जाएगा, एबोमिनेट हो जाएगा और हमारा डिसलाइक हो जाएगा, स्कॉर्न हो जाएगा, डिस्पाइज हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट Synonyms जो है बनते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? Above board. Above board की बात करें तो इसका मतलब होता है निश्चल। जब हम किसी चीज़ को ऑनेस्टली करते हैं, एकदम निश्चल बिना छल के करते हैं, तो उसके लिए जो है एबव बोर्ड का यूज़ होता है। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा ऑनेस्ट हो जाएगा, फ्रैंक हो जाएगा, स्ट्रेट फॉरवर्ड हो जाएगा, सिंसियर हो जाएगा, ओपन हो जाएगा, ट्रस्टवर्दी हो जाएगा। ये सब जो है इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट Synonyms बनते हैं। नेक्स्ट हमारा वर्ड है एब्रिज। एब्रिज की बात करें तो इसका मतलब होता है कम करना, यानी कि किसी चीज़ को संक्षेप में करना, छोटा करना, उसके लिए जो है एब्रिज का यूज़ होता है। तो इसका Synonyms क्या हो जाएगा? शॉर्टन हो जाएगा, कंप्रेस हो जाएगा, एब्स्ट्रैक्ट हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा, हम लोग डिक्रीज भी कह सकते हैं, कर्टेल कह सकते हैं और हमारा एब्रीविएट हो जाएगा। ये सब जो है इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट Synonyms बनते हैं। ये जितने भी वर्ड्स हैं आपके एग्जाम में जो है मोस्ट रिपीटेड वर्ड्स हैं, इसलिए जो है आप लोगों को एकदम ध्यान से वीडियो को एकदम कांस्टेंट माइंड से जो है देखना है। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? एब्रप्ट। एब्रप्ट की बात करें तो इसका मतलब होता है आकस्मिक। जब कोई चीज़ सडनली होता है उसके लिए जो है एब्रप्ट का यूज़ होता है। इसके Synonyms की बात करें तो सडन हो जाएगा, ब्रीफ हो जाएगा, ब्लंट हो जाएगा, शार्प हो जाएगा, अनएक्सपेक्टेड कह सकते हैं हम लोग, क्विक कह सकते हैं, कर्ट कहेंगे, रूड हो जाएगा और हमारा हेस्टी हो जाएगा। ये सब जो है इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट Synonyms जो है बनते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? एब्जर्ड। एब्जर्ब। एब्जर्व का मतलब होता है बेतुका, मतलब कि फुलिशली टॉक हम लोग कह, जब करते हैं तो उसके लिए हम लोग जो है एब्जर्व्ड का जो है यूज़ करते हैं। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा फुलिश हो जाएगा और हमारा लूडिक्रस हो जाएगा, स्टूपिड हो जाएगा, सेंसलेस हो जाएगा, रेडिकुलस हो जाएगा और हमारा इरिटेशनल हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट Synonyms जो है बनेंगे। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? एबंडेंस। एबंडेंस की बात करें तो इसका मतलब होता है प्रचुरता। जो चीज़ पर्याप्त होती है उसके लिए जो है एबंडेंस का यूज़ होता है, यानी जो एम्पल मात्रा में होती है उसको हम लोग क्या कहते हैं? एबंडेंस जो है कहते हैं।
इसके Synonyms की बात करें तो हमारा प्लेंटी हो जाएगा, प्रोफ्यूजन हो जाएगा, सरप्लस हो जाएगा। और कुछ जो है इसके इंपॉर्टेंट Synonyms होते हैं उसको भी आप लोग जो है जान लीजिए, क्योंकि ये मोस्ट बार बार जो है एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो एक होता है एडिक्वेट होता है। एडिक्वेट का भी मतलब होता है पर्याप्त होना, इनफ होता है, प्लेंटियस होता है, प्रोफ्यूज होता है और हमारा सफिशिएंट कह सकते हैं, ओवरफ्लोइंग कह सकते हैं और हमारा कॉपियस होता है। ये सब जो है इसके और भी जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या होते हैं, Synonyms जो है होते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है, अकस्टम्ड। अकस्टम्ड की बात करें तो इसका मतलब होता है आदि। जब किसी चीज़ का हम लोग को हैबिट होता है, हो जाता है उसके लिए जो है अकस्टम्ड का यूज़ होता है। इसके Synonyms की बात करें तो हैबिचुअल हो जाएगा, रेगुलर हो जाएगा, यूजुअल हो जाएगा, कस्टमरी हो जाएगा और कन्वेंशनल हो जाएगा। ये सब जो है इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट Synonyms जो है बनेंगे। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है, एक्नॉलेज। एक्नॉलेज का मतलब होता है स्वीकार करना। जब हम लोग किसी चीज़ को एक्सेप्ट कर लेते हैं उसको, उसके लिए जो यूज़ होता है एक्नॉलेज का यूज़ होता है। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा एडमिट हो जाएगा, कंसेंट हो जाएगा, प्रोफ्रेस हो जाएगा, अलाउ हो जाएगा, कंशीड हो जाएगा, कन्फ्रेश हो जाएगा। ये सब जो है इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट Synonyms जो है बनेंगे। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है, एक्यूजन। एक्यूजन की बात करें तो इसका मतलब होता है अर्जन करना, यानी जब हम लोग किसी चीज़ को गेन करते हैं उसके लिए जो है एक्यूजन का यूज़ होता है। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा एक्वायरमेंट हो जाएगा, बेनिफिट हो जाएगा, गेन हो जाएगा, अचीवमेंट हो जाएगा और हमारा प्रोसेशन हो, प्रोसेशन हो जाएगा और हमारा अटेनमेंट हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनेंगे, Synonym जो है बनेंगे। क्या है, एक्विजन। एक्विजन की बात करें तो इसका मतलब होता है अर्जन करना। जब लोग किसी चीज़ को गेन करते हैं उसके लिए जो है एक्विजन का यूज होता है। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा एक्वायरमेंट हो जाएगा, बेनिफिट हो जाएगा, गेन हो जाएगा, अचीवमेंट हो जाएगा, पोसेशन हो जाएगा और हमारा अटेनमेंट हो जाएगा। ये सब जो है इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट Synonyms जो है बनते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है, अधेर। अधेर की बात करें तो इसका मतलब होता है पालन करना। इसका सिनोनिम जो है क्लिंग हो जाएगा, कीप हो जाएगा, फाशन हो जाएगा, बिंड हो जाएगा, स्टिक हो जाएगा, ज्वाइन हो जाएगा, होल्ड हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट Synonyms जो है बनेंगे। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है, एडवर्सिटी। एडवर्सिटी की बात करें तो इसका मतलब होता है विपत्ति। जब विपत्ति आ जाती है उसके लिए जो है एडवर्सिटी का यूज़ होता है। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा मिसफॉर्चून हो जाएगा, डिजास्टर हो जाएगा, इल, इल लक हो जाएगा, वो हो जाएगा, हार्डशिप हो जाएगा, डिस्ट्रेस हो जाएगा, मिजरी हो जाएगा, पोवर्टी हो जाएगा, ट्रबल हो जाएगा, एप्लीकेशन हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट Synonyms जो है बनते हैं।
नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? एफ्रंट। एफ्रंट की बात करें तो इसका मतलब होता है अपमान। इसका Synonyms जो है प्रोवोक हो जाएगा और हमारा इरिवरेंस हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट Synonyms जो है बनेंगे। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? अलार्मिंग। अलार्मिंग की बात करें तो इसका मतलब होता है चिंताजनक। जैसे हम लोग नहीं कहते अलार्म बज रहा है, यानी कि एक क्या सूचना हम लोग कह सकते हैं या फिर चिंताजनक जो है कह सकते हैं। इसका Synonyms क्या हो जाएगा? फ्रिगफुल हो जाएगा, हमारा डेडफुल हो जाएगा, टेरिबल हो जाएगा, शॉकिंग हो जाएगा, ओमिनस हो जाएगा, ऑफुल हो जाएगा और हमारा थ्रीटिंग हो जाएगा, स्कैरी हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट Synonyms जो है बनेंगे। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? एमलगमेट। एमलगमेट की बात करें तो इसका मतलब होता है मिलाना। जब हम लोग किसी चीज़ को मर्ज करते हैं उसके लिए जो है एमलगमेट का यूज़ होता है। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा कंबाइन हो जाएगा, बाइंड हो जाएगा, ब्लेंड हो जाएगा और हमारा मर्ज हो जाएगा, यूनाइट हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट Synonyms जो है बनेंगे। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? एम्बिगुअस। एम्बिगुअस की बात करें इसका मतलब होता है अस्पष्ट, यानी जो अनक्लियर होता है उसके लिए जो है एम्बिगुअस का यूज़ होता है। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा अनक्लियर हो जाएगा, अनसर्टेन हो जाएगा, डाउटफुल हो जाएगा, अनश्योर हो जाएगा, वोगी हो जाएगा और हमारा इनडिफाइन हो जाएगा, ऑब्सिक्योर हो जाएगा, मिस्टीरियस हो जाएगा और हमारा क्या हो जाएगा? एम्बीवैलेंट हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट Synonyms जो है बनते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? एमिएबल। एमिएबल की बात करें तो इसका मतलब होता है सौम्य, यानी जो लवेबल होता है उसके लिए क्या होता है? एमिएबल का जो है यूज़ किया जाता है। यानी जो फ्रेंडली होता है उसको हम लोग जो क्या कहते हैं? एमिएबल जो है कहते हैं। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा लवेबल हो जाएगा, सोशलेबल हो जाएगा और हमारा चार्मिंग हो जाएगा, कॉर्डियल हो जाएगा, विनिंग हो जाएगा, एफेएबल हो जाएगा और हमारा प्लीजिंग हो जाएगा, एग्रीएबल हो जाएगा, आउट गोइंग हो जाएगा, फ्रेंडली हो जाएगा, जेनियल हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट Synonyms जो है बनेंगे। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? एटीक्यू। एटीक्यू की बात, एंटीक्यू की बात करें तो इसका मतलब होता है प्राचीन। जो हमारा एंशिएंट होता है उसके लिए जो है एंटीक्यू का जो है यूज़ होता है। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा क्या हो जाएगा? एंशिएंट हो जाएगा, आउटडेटेड हो जाएगा, ओल्ड फैशन हो जाएगा, ऑब्सोलेट हो जाएगा, क्विंट हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट Synonyms जो है बनेंगे। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? अपेरेंट। अपेरेंट का मतलब होता है अस्पष्ट, मतलब कि बिल्कुल भी जिसके सामने लोग क्लियर रहते हैं उसके लिए जो है यूज़ होता है अपेरेंट का जो है यूज़ होता है। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा क्लियर हो जाएगा, डिस्टिंक्ट हो जाएगा, विजिबल हो जाएगा, कॉन्स्पिकुअस हो जाएगा और हमारा ऑब्वियस हो जाएगा और हमारा एविडेंट हो जाएगा। ये सब जो है इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट Synonyms जो है बनते हैं।
नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? एसिडुअस। एसिडुअस की बात करें तो इसका मतलब होता है परिश्रमी। जो बहुत परिश्रमी होता है, मेहनती होता है, इंटेलिजेंट होता है, उसके लिए क्या होता है? एसिडुअस का जो है यूज़ होता है। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा क्या हो जाएगा? इंडस्ट्रियस हो जाएगा, एक्टिव हो जाएगा, डिलीजेंट हो जाएगा, डिवोकेट, डिवोटेड हो जाएगा हमारा, टायरलेस हो जाएगा, लेबोरियस हो जाएगा, केयरफुल हो जाएगा, अटेंटिव हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट Synonyms जो है बनते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? ऑडेसियस। ऑडेसियस की बात करें तो हमारा इसका मतलब होता है साहसी, यानी जो ब्रेव होता है उसके लिए जो ऑडेसियस का यूज़ होता है। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा इंटरपिड हो जाएगा, एडवेंचरस हो जाएगा, डेयरिंग हो जाएगा, बोल्ड हो जाएगा, करेजियस हो जाएगा, इंसोलेंट हो जाएगा और हमारा इम्पुडेंट हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट Synonyms जो है बनते हैं। क्या है? ऑथेंटिक। ऑथेंटिक का मतलब होता है विश्वसनीय, जो चीज़ें जेन्युइन होता है, एक्चुअल होता है, उसके लिए जो है ऑथेंटिक वर्ड का जो है यूज़ किया जाता है। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा जेन्युइन हो जाएगा, वेरिटेबल हो जाएगा, रियल हो जाएगा, प्योर हो जाएगा, एक्चुअल हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट Synonyms जो है बनते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? एक्सिलरी। एक्सिलरी की बात करें तो इसका मतलब होता है सहायक, यानी जो हेल्पिंग होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं? एक्सिलरी जो है कहते हैं। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा हेल्पिंग हो जाएगा, सबऑर्डिनेट हो जाएगा, सेकेंडरी हो जाएगा, स्पेयर हो जाएगा, सपोर्टिंग हो जाएगा, एडिशनल हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनते हैं? Synonyms जो है बनते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? बरेन। बरेन की बात करें तो इसका मतलब होता है बांझ, जिसको हम लोग क्या कहते हैं? चाइल्डलेस जो है कहते हैं। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा स्टेराइल हो जाएगा, डेजर्ट हो जाएगा, चाइल्डलेस हो जाएगा, बेयर हो जाएगा, अप्रोडक्टिव, अनप्रोडक्टिव हम लोग कह सकते हैं और डल होता है। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनते हैं? Synonym जो है बनते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? बिलीफ। बिलीफ की बात करें तो इसका मतलब क्या होता है? आस्था, यानी जब हम किसी में विश्वास करते हैं उसको, उसके लिए क्या यूज़ होता है? बिलीफ का जो है यूज़ होता है। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा ट्रस्ट हो जाएगा, सर्टेनिटी हो जाएगा, फैथ हो जाएगा, ट्रुथ हो जाएगा, रिलायंस हो जाएगा। ये सब जो है इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट Synonym जो है बनते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? बेनेथ। बेनेथ की बात करें तो इसका मतलब होता है नीचे, यानी जो चीज़ बिलो में होता है उसके लिए जो है बेनेथ का यूज़ किया जाता है। इसके Synonyms की बात करें तो बिलो हो जाएगा, इन्फेरियर हो जाएगा, अंडर हो जाएगा, डाउन हो जाएगा, अंडरनीथ हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट Synonym जो है बनते हैं। Next word is benediction. Benediction की बात करें तो इसका मतलब होता है आशीर्वाद, यानी ब्लेसिंग जब आता है तो उसके लिए हम लोग जो है बेनेडिक्शन का यूज़ करते हैं। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा क्या हो जाएगा? ब्लेसिंग हो जाएगा, बून हो जाएगा, बेनिशन हो जाएगा, प्रेयर हो जाएगा, ग्रेस हो जाएगा, फेवर कह सकते हैं हम लोग, ग्रेटिट्यूड हो जाएगा, बैप्टिज्म हो जाएगा और हमारा ओरिशन हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनते हैं? Synonym जो है बनते हैं।
Next word is blunder. Blunder की बात करें तो इसका मतलब होता है बड़ी भूल। हम लोग नहीं कहते ये तो ब्लंडर हो गया, मतलब ये बहुत ही बड़ा भूल हो गया। तो इसके Synonyms की बात करें तो हमारा क्या हो जाएगा, मिस्टेक हो जाएगा, एरर हो जाएगा, फॉली हो जाएगा, ओमिशन हो जाएगा, हमारा फंबल हो जाएगा, फॉल्ट हो जाएगा। ये सब जो है इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट सिनोनिम जो है बनते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है, बोस्टफुल। बोस्टफुल की बात करें तो इसका मतलब होता है डींग मारने वाला, यानी कि जो बहुत ही क्या करे, बहुत ही एरोगेंट टाइप का हो, उसको हम लोग क्या कहते हैं, बोस्टफुल जो है कहते हैं। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा ब्रैगिंग हो जाएगा, बेरगाट हो जाएगा और हमारा प्राउड हो जाएगा, पंपस हो जाएगा, वेन हो जाएगा, एरोगेंट भी हम लोग कह सकते हैं और हॉटी भी हम लोग कह सकते हैं। हॉटी का मतलब क्या होता है, जो घमंडी होता है यानी फुल ऑफ एरो होता है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, हॉटी जो है कहते हैं। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट Synonyms होते हैं। Next word is bravery. Bravery की बात करें तो इसका मतलब होता है वीरता, यानी ब्रेव से बना है ब्रेवरी। तो इसके इंपॉर्टेंट Synonyms की बात करें तो हमारा करेज हो जाएगा, मेटल हो जाएगा, फोर्टिट्यूड हो जाएगा और हमारा क्या हो जाएगा, ऑडेसिटी हो जाएगा, गैलेंट्री हो जाएगा, हीरोइज्म हो जाएगा, वैल्यूर होता है और हमारा डेयरिंग होता है और एक हमारा क्या होता है, बोल्डनेस होता है। ये सब जो है इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट Synonyms होते हैं जो हर बार जो है एग्जाम में क्या होते हैं, रिपीट जो है होते रहते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है, ब्रेविटी। ब्रेविटी की बात करें तो इसका मतलब होता है संक्षिप्तता, यानी जो चीज़ कंसाइज होती है, शॉर्ट होती है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, ब्रेविटी जो है कहते हैं। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा शॉर्ट हो जाएगा, लैकोनिक हो जाएगा, कंसाइज हो जाएगा, ब्रीफ हो जाएगा। ये जो लैकोनिक वर्ड है और कंसाइज वर्ड है, ये सब जो है अक्सर एग्जाम में जो है आते रहते हैं। तो आप लोग जो है चीज़ों को स्क्रीनशॉट लेते रहिएगा या फिर जो है कहीं पे नोट करते रहिएगा। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है, ब्रिस्टल। ब्रिस्टल की बात करें तो इसका मतलब होता है बाल खड़े करना, यानी कि जो क्या एंगर हो जाता है, जब गुस्सा हो जाते हैं तो क्या होता है, बाल खड़े हो जाते हैं, तो उसके लिए यूज होता है ब्रिस्टल। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा स्वैगर हो जाएगा, बर-, बर्स्ट हो जाएगा, हमारा रेज हो जाएगा और हमारा क्या हो जाएगा, एंगर हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट सिनोनिम जो है बनेंगे। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है, ब्रिटल। ब्रिटल की बात करें तो हमारा इसका मतलब होता है नाजुक, यानी जो चीज़ें क्षणभंगुर होती हैं, मतलब जल्दी से टूट जाती हैं, उसके लिए क्या यूज़ होता है, ब्रिटल का जो है यूज़ किया जाता है। तो हम लोग इसके इंपॉर्टेंट Synonyms देखते हैं कि क्या क्या होगा। तो हमारा क्रिप्स हो जाएगा और हमारा क्या हो जाएगा, स्टिफ हो जाएगा, फ्रेजाइल हो जाएगा, इनफ्लेक्सिबल हो जाएगा, फ्रीएबल हो जाएगा, डेलिकेट हो जाएगा, ब्रेकेबल हो जाएगा। यानी जो जल्दी से क्या हो जाए, टूट जाए, उसके लिए क्या होता है, ब्रेकेबल का यूज़ होता है। तो ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट सिनोनिम जो है बनेंगे।
नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? ब्रूटल। ब्रूटल की बात करें तो इसका मतलब होता है क्रूर, यानी जो क्या होता है बहुत ही क्रूर होता है, क्रूल होता है, उसके लिए क्या यूज़ होता है? ब्रूटल का जो है यूज़ किया जाता है। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा सैवेज हो जाएगा, इनह्यूमन हो जाएगा, बेस्टियल हो जाएगा, और हमारा क्या हो जाएगा? मर्सीलेस हो जाएगा, और हमारा क्रूल हो जाएगा, बारबेरस हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनते हैं? Synonyms जो है बनते हैं। बी लेटर से जितने भी इंपॉर्टेंट Synonyms बन सकते थे वो सारे हमने जो है कंप्लीट कर लिया है। अब हम लोग जो है लेटर सी से स्टार्ट करेंगे। तो हमारा पहला वर्ड क्या है? कलामिटी। कलामिटी की बात करें तो इसका मतलब होता है आपदा, यानी डिजास्टर को हम लोग क्या कहते हैं? कलामिटी जो है कहते हैं। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा डिजास्टर हो जाएगा, मिसफॉर्चून हो जाएगा, कैटास्ट्रॉफी हो जाएगा, मैसअप हो जाएगा, हार्डशिप हो जाएगा, ट्रेजेडी हो जाएगा, हमारा एडवर्सिटी हो जाएगा, ट्रबल हो जाएगा, मिजरी हो जाएगा, डिस्ट्रेस हो जाएगा। ये सब जो है इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट Synonyms जो है बनते हैं। इसमें से जो हमारा कैटास्ट्रॉफी है ये अक्सर जो है एग्जाम में आता रहता है, लेकिन हम लोग को जो है सारे को याद रखना है क्योंकि कभी भी कोई भी आ सकता है। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? सैलोस। सैलोस की बात करें तो इसका मतलब होता है कठोर, यानी जो जो चीज़ हार्श होता है, हार्ड होता है, उसके लिए क्या यूज़ होता है? सैलोस का जो है यूज़ होता है। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा हार्ड हो जाएगा और हमारा मर्सीलेस हो जाएगा, इनडिफरेंट हो जाएगा, क्रूल हो जाएगा, हर्टलेस हो जाएगा, हार्ड हार्टेड होगा, इनडिफरेंट हो जाएगा, एपार्थेटिक हो जाएगा, कोल्ड हो जाएगा, टफ हो जाएगा। ये सब जो है इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट Synonyms जो है बनते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? कैंडिड। कैंडिड का मतलब होता है खरा, यानी कि जो एकदम सच होता है, हम लोग कह सकते हैं एकदम जो ट्रुथ होता है, एकदम सच होता है, उसको हम लोग क्या कहते हैं? कैंडिड जो है कहते हैं। इसका मतलब स्पष्ट भी होता है, जो चीज़ें एकदम क्लियर होती हैं उसके लिए भी जो हम लोग कैंडिड का यूज़ करते हैं। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा इम्पार्शियल हो जाएगा, आउट स्पोकन हो जाएगा, फेयर हो जाएगा, स्ट्रेट फॉरवर्ड हो जाएगा, ट्रुथफुल हो जाएगा, फ्रैंक हो जाएगा, सेंसियर हो जाएगा, हॉनेस्ट हो जाएगा, जस्ट हो जाएगा। ये सब जो है इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट Synonyms जो है बनते हैं। और कैंडिड जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्ड है। क्या है? कैप्चर। कैप्चर का मतलब होता है कैद करना। इसका Synonyms क्या हो जाएगा? अरेस्ट हो जाएगा, ऑक्यूपाई हो जाएगा, स्नाइज हो जाएगा, कनक्योर हो जाएगा, स्नैच हो जाएगा, ऑब्टेन होगा, कैच हो जाएगा, ग्रैब हो जाएगा, एप्रीहेंड हो जाएगा, गेट हो जाएगा, प्रोसेशन हो जाएगा, टेक हो जाएगा, अटेन हो जाएगा, ग्रास्प होता है, एक्वायर होता है, ट्रैप होता है। ये सब जो है इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट Synonym जो है बनते हैं।
नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? कास्टिगेट। कास्टिगेट का मतलब होता है पीटना, फटकारना, डांटना, उसके लिए क्या यूज़ होता है? कास्टिगेट का जो है यूज़ होता है। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा क्रिटिसाइज हो जाएगा, पनिश हो जाएगा, ब्लेम हो जाएगा और हमारा कैस्टाइज हो जाएगा, स्कॉल्ड हो जाएगा, चाइड हो जाएगा, सेंसर हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट Synonyms जो है बनते हैं और कास्टिगेट जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्ड है। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? चोज। चोज की बात करें तो इसका मतलब होता है अराजकता, यानी कि जब हम लोग अराजकता फैलाते हैं तो यानी एजिटेशन होता है तो उसके लिए जो है चोज का यूज़ होता है। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा डिसऑर्डर हो जाएगा, क्लटर हो जाएगा, कन्फ्यूजन हो जाएगा, बिडलैम हो जाएगा, जंबल होता है, मैश हो जाएगा, एजिटेशन हो जाएगा, टर्मोल हो जाएगा, अप्रोवर हो जाएगा। ये सब जो है इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट Synonyms जो है बनते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? कोजेंट। कोजेंट की बात करें तो इसका मतलब होता है ठोस, यानी जो चीज़ सॉलिड होता है उसके लिए जो है कोजेंट का यूज़ होता है। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा कंपेलिंग हो जाएगा, पावरफुल हो जाएगा, फोर्सफुल हो जाएगा, रेशनल हो जाएगा, पोटेंट हो जाएगा, इफेक्टिव हो जाएगा। ये सब जो है इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट Synonym जो है बनेंगे। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? कोहरेंट। कोहरेंट की बात करें तो इसका मतलब होता है सुसंगत, यानी कि जो रैशनल होता है, यानी जो एक दूसरे से कनेक्टेड होता है उसके लिए जो है कोहेरेंट का जो है यूज़ किया जाता है। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा लूसिड हो जाएगा, रेशनल हो जाएगा, कनेक्टेड हो जाएगा, कॉम्पैक्ट हो जाएगा और हमारा कंसिस्टेंट हो जाएगा। ये सब जो है इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट Synonym जो है बनते हैं। Next word is compact. Combat. Combat की बात करें तो इसका मतलब होता है संघर्ष, यानी जब फाइटिंग होता है उसके लिए जो है कॉम्बैट का यूज़ होता है। इसके Synonyms की बात करें तो वार हो जाएगा, फाइटिंग हो जाएगा, बैटल हो जाएगा, इनकाउंटर हो जाएगा और हमारा कंटेस्ट हो जाएगा, फाइट हो जाएगा और हमारा क्या हो जाएगा, कन्फ्लिक्ट हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट Synonym जो है बनते हैं। और हमारा असॉल्ट भी हो सकता है, असॉल्ट भी इसका Synonyms बन सकता है। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? कंपेशन। कंपेशन का मतलब होता है दया, यानी जब मर्सी होता है उसके लिए क्या यूज़ होता है, कंपेशन का जो है यूज़ होता है। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा मर्सी हो जाएगा, कंडोलेंस हो जाएगा, चैरिटी हो जाएगा, टेंडरनेस हो जाएगा, सैम्पथी हो जाएगा, काइंडनेस हो जाएगा। ये सब जो है इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट Synonym जो है बनेंगे। वर्ड क्या है? कंसीटेड। कंसीटेड की बात करें तो इसका मतलब होता है अभिमानी, यानी कि जो एरोगेंट होता है उसके लिए जो है कंसीटेड का यूज़ किया जाता है। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा वेन हो जाएगा, इगोटिस्टिक हो जाएगा, एरोगेंट हो जाएगा, बोस्टफुल हो जाएगा, हॉटी हो जाएगा, प्राउड हो जाएगा, पॉम्पस हो जाएगा। ये सब जो है इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट Synonym जो है बनेंगे। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? कंकॉर्ड। कंकॉर्ड की बात करें तो इसका मतलब होता है सामंजस्य, यानी कि जब हमारा पीस होता है इसके लिए क्या होता है, कंकॉर्ड का जो है यूज़ होता है।
इसके Synonyms की बात करें तो हमारा यूनिटी हो जाएगा, हारमोनी हो जाएगा, पीस हो जाएगा, एग्रीमेंट हो जाएगा, एमाइटी हो जाएगा, एकॉर्ड हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट Synonyms जो है बनेंगे। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? कंडेम। कंडेम की बात करें तो इसका मतलब होता है निंदा करना। जब लोग जो है किसी का क्या करते हैं, क्रिटिसाइज करते हैं, उसके लिए जो है कंडेम का यूज़ किया जाता है। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा सेंसर हो जाएगा, रिबक हो जाएगा, ब्लेम हो जाएगा, क्रिटिसाइज हो जाएगा, डिनाउंस हो जाएगा, स्कॉल्ड हो जाएगा। ये सब जो है इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट Synonyms जो है बनते हैं। और कंडेम वर्ड जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और यह जो है एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? कन्फेस। कन्फेस कन्फेस की बात करें तो इसका मतलब होता है कबूल करना। इसके Synonyms क्या हो जाएगा? एक्नॉलेज हो जाएगा, डिक्लेयर हो जाएगा, रिवील हो जाएगा, कंसीड हो जाएगा, एडमिट हो जाएगा, एक्सेप्ट हो जाएगा, डिस्क्लोज हो जाएगा, प्रोफेस हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट Synonyms जो है बनते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? कंग्रेगेशन। कंग्रेगेशन का मतलब होता है मंडली, यानी जब जो कोई ग्रुप होता है उसके लिए जो है कंग्रेगेशन का यूज़ होता है। इसके Synonyms की बात करें तो असेंबली हो जाएगा, थ्रॉन्ग हो जाएगा, ग्रुप हो जाएगा, कन्वेंशन हो जाएगा, स्वार्म हो जाएगा, गैदरिंग हो जाएगा, क्राउड हो जाएगा, मास हो जाएगा, फ्लॉक हो जाएगा। ये सब जो है इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट Synonyms जो है बनते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? कंटेम्प्टिबल। कंटेम्प्टिबल की बात करें तो इसका मतलब होता है घिनौना। इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट Synonyms होता है पीटीफुल होता है, पीटी होता है, वाइल होता है, मीन होता है, रैचड होता है। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट Synonym जो है बनते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? कंट्रोरी। कंट्रोरी की बात करें तो इसका मतलब होता है विरोध। जब लोग किसी का अपोजिट होता है उसके लिए जो है कंट्रोरी का यूज़ होता है। इसका Synonyms क्या हो जाएगा? अपोजिट हो जाएगा, एडवर्स हो जाएगा, कन्फ्लिक्टिंग हो जाएगा, रिवर्स हो जाएगा, कंट्राडिक्टरी हो जाएगा, अपोज्ड हो जाएगा। ये सब जो है इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट Synonym जो है बनते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? कंट्रोवर्सी। कंट्रोवर्सी का मतलब होता है विवाद, मतलब कि जो हमारा डिस्प्यूट हो जाता है उसके लिए जो है कंट्रोवर्सी का यूज़ होता है। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा डिस्प्यूट हो जाएगा, स्ट्राइफ हो जाएगा, आर्गूमेंट हो जाएगा, डिस्कॉर्ड हो जाएगा, कंटेंशन हो जाएगा, कन्फ्लिक्ट हो जाता है, डिबेट होता है और हमारा क्वारल होता है। ये जो बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड है, यह अक्सर जो है एग्जाम में बार बार पूछा जाता है, तो इसको हम लोग को जो है याद में रखना है। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? क्रैबी। क्रैबी की बात करें तो इसका मतलब होता है चिड़चिड़ा। जो चिड़चिड़ा होता है उसके लिए जो है क्रैबी का यूज़ होता है। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा बैड टेम्पर्ड हो जाएगा, डिस डिसएग्रीएबल हो जाता है, इल नेचर्ड होता है, शोर होता है, इरिटेबल होता है, हमारा पीविश होता है। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट Synonyms जो है बनते हैं।
नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? डिबेस। डिबेस की बात करें तो इसका मतलब होता है मूल्य घटाना। जब लोग किसी मूल्य को क्या करते हैं, डिग्रेड कर देते हैं, उसके लिए जो है डिबेस का यूज़ होता है। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा डिग्रेड हो जाएगा, डिप्रेस हो जाएगा, करप्ट हो जाएगा, डिसऑनर हो जाएगा, डिसग्रेस हो जाएगा, डिफाइल हो जाएगा, अबेस हो जाएगा, प्रोफेन हो जाएगा, डिप्रिशिएट हो जाएगा। ये सब जो इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है बनते हैं और डिबेस जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है, अक्सर एग्जाम में जो है पूछा जाता है। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? डेसिट। डेसिट का मतलब होता है छल। जो छल करता है उसके लिए जो क्या होता है, डेसिट का यूज़ होता है। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा फ्रॉड हो जाएगा, हमारा ट्रीचरिंग हो जाएगा, डिसेप्शन हो जाएगा, चीटिंग हो जाएगा, हिपोक्रेसी हो जाएगा, काउंटरफिट हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनते हैं, Synonyms जो है बनते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? डेफिशिएंट। डेफिशिएंट की बात करें तो इसका मतलब होता है अपूर्ण, यानी जिसकी कमी होती है उसके लिए जो है डेफिशिएंट का यूज़ किया जाता है। इसके Synonyms की बात करें तो हमारा वांटिंग हो जाएगा, मीगर हो जाएगा, लैकिंग हो जाएगा, शॉर्ट हो जाएगा, डिफेक्टिव हो जाएगा, स्कैंटी हो जाएगा, इनकम्प्लीट हो जाएगा, इनएडिक्वेट हो जाएगा, इनसफिशिएंट हो जाएगा। और हम लोग जो है पाउसिटी कह सकते हैं, अबेट कह सकते हैं, अले कह सकते हैं। इन सब का मतलब भी क्या होता है, कमी होता है। ये सब जो है बहुत ही मोस्ट हमारा क्या है, डिफाइल। डिफाइल का मतलब होता है अशुद्ध, यानी जो चीज़ डर्टी होता है उसके लिए जो है डिफाइल का यूज़ होता है। इसका सिनोनिम जो है करप्ट हो जाएगा, डिग्रेड हो जाएगा, डर्टी हो जाएगा, वायलेट हो जाएगा, पॉल्यूट हो जाएगा, डिबेस हो जाएगा, प्रोफेन हो जाएगा और हमारा कंटेमिनेट हो जाएगा। ये सब जो है इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट Synonyms जो है बनेंगे। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? डिस्पेयर। डिस्पेयर की बात करें तो इसका मतलब होता है निराशा, यानी कि जो निराशा मिलती है यानी डिसअपॉइंटमेंट जो मिलती है उसके लिए जो डिस्पेयर का यूज़ होता है। तो इसका Synonyms क्या हो जाएगा? डिसअपॉइंटमेंट हो जाएगा, होपलेसनेस हो जाएगा, हमारा डिस्करेजमेंट हो जाएगा, डिप्रेशन हो जाएगा और हमारा मिजरी हो जाएगा। ये सब जो है इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट Synonym जो है बनेंगे। नेक्स्ट हमारा क्या है? डिक्टेटर। डिक्टेटर का मतलब होता है तानाशाह, यानी हम लोग नहीं कहते हैं डिक्टेटरशिप, यानी तानाशाही जो चलती है। तो इसका इंपॉर्टेंट Synonyms क्या हो जाएगा? टायरेंट हो जाएगा, ऑटोक्रेट हो जाएगा, डेस्पॉट हो जाएगा और हमारा ऑपरेशर हो जाएगा। ये सब जो है इसके Synonyms बनेंगे। अगला वर्ड हमारा क्या है? डोलफुल। डोलफुल का मतलब होता है मातमी, यानी कि जो बहुत ही ग्लूमी होता है, उदास होता है, मोरोज होता है, उसके लिए जो है डोलफुल का यूज़ किया जाता है। तो इसका Synonyms क्या बनेगा? डिसमल हो जाएगा, ग्लूमी हो जाएगा, मिजरेबल हो जाएगा, चीयरलेस हो जाएगा, सैड हो जाएगा, मेलेंचोली हो जाएगा और हमारा मॉर्न मॉर्नफुल हो जाएगा, अनहैप्पी हो जाएगा, डिप्रेस्ड हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनेंगे? Synonym जो है बनेंगे। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है?
एलिजेंट है। एलिजेंट का मतलब होता है शिष्ट। तो इसका Synonyms क्या हो जाएगा हमारा? लग्जीरियस हो जाएगा, पॉलिश्ड हो जाएगा, डिग्निफाइड हो जाएगा, फाइन हो जाएगा, ग्रेसफुल हो जाएगा, रिफाइंड हो जाएगा, एक्सक्विसाइट हो जाएगा और हमारा पोलाइट हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट Synonyms बनेंगे। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? इरुडाइट। इरुडाइट का मतलब होता है वैज्ञानिक, जो स्कॉलर होता है और क्या होता है, जो बहुत ही पढ़ा लिखा होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं? इरुडाइट जो है कहते हैं। इसका Synonyms क्या हो जाएगा? लर्नर्ड हो जाएगा, एजुकेटेड हो जाएगा और हमारा इन इनलाइटेंड हो जाएगा और हमारा अकेडमिक हो जाएगा, वाइज हो जाएगा, इंटेलेक्चुअल हो जाएगा। ये सब जो इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट Synonyms बनते हैं। नेक्स्ट हमारा क्या है? एग्जोटिक। एग्जोटिक की बात करें तो इसका मतलब होता है विदेशी। तो इसका Synonyms क्या बनेगा हमारा? क्या हो जाएगा? फैसिनेटिंग हो जाएगा, स्ट्रेंज हो जाएगा और हमारा क्या हो जाएगा? मार्वलस हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट Synonyms बनेंगे। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी का मतलब होता है असाधारण, जो बिल्कुल असाधारण होता है उसके लिए जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी का यूज़ किया जाता है। तो इसका Synonyms क्या हो जाएगा? अनयूजुअल हो जाएगा और हमारा फैंटास्टिक हो जाएगा, अनयूजुअल और हमारा फैंटास्टिक, रिमार्केबल और हमारा एक्सेप्शनल हो जाएगा, एस्टोनिशिंग हो जाएगा, अनकॉमन हो जाएगा, अमेजिंग हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट Synonyms बनेंगे। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? फॉल्सहुड। फॉल्सहुड का मतलब होता है झूठ। जो चीज़ झूठ होती है, फॉल्स होती है, उसके लिए जो है फॉल्सहुड का यूज़ किया जाता है। इसका Synonyms क्या हो जाएगा? डिसेप्शन हो जाएगा, डिसीट हो जाएगा, फिक्शन हो जाएगा, फैब्रिकेशन हो जाएगा, इवेजन हो जाएगा और हमारा लाई हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट Synonyms जो है बनेंगे। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? फेम। फेम का मतलब होता है प्रसिद्धि। इसका Synonyms क्या हो जाएगा? स्टीम हो जाएगा, रिप्यूट हो जाएगा, क्रेडिट हो जाएगा, प्रेस्टीज हो जाएगा, ग्लोरी हो जाएगा, हॉनर हो जाएगा, रिप्यूटेशन हो जाएगा, रिनाउ हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या होंगे? Synonyms जो है बनेंगे। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? फेटल। फेटल का मतलब होता है घातक, यानी जो लेथल होता है उसके लिए जो हम लोग जो फेटल का यूज़ करते हैं। इसका Synonyms क्या हो जाएगा? लेथल हो जाएगा और हमारा मेलिग्नेंट हो जाएगा, मॉर्टल हो जाएगा, डिस्ट्रक्टिव हो जाएगा, डेडली हो जाएगा। ये सब जो है Synonyms बनेंगे। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? फीबल। फीबल की बात करें तो इसका मतलब होता है निर्बल, यानी जो वीक होता है उसके लिए जो है फीबल का यूज़ किया जाता है। तो इसका Synonyms क्या हो जाएगा? वीक हो जाएगा, फ्रेजाइल हो जाएगा, इम्पोर्टेंट हो जाएगा, लैंग्वेज हो जाएगा और हमारा फ्रेल हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट Synonyms बनेंगे।
नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है, फेलिसिटी। फेलिसिटी जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्ड है, अक्सर एग्जाम में जो है पूछा जाता है, तो इसको हम लोग को जो क्या करना है, ध्यान में जो है रखना है। इसका मतलब होता है परम सुख। जब हम लोग को जो बहुत ही जॉय मिलता है, हैप्पीनेस होता है, उसके लिए जब हम लोग जो फेलिसिटी का यूज़ करते हैं। इसका सिनोनिम जो है हैप्पीनेस हो जाएगा, ग्ली हो जाएगा, जॉय हो जाएगा, ब्लिस हो जाएगा और मतलब प्लेजर हो जाएगा, इंजॉयमेंट हो जाएगा, डिलाइट हो जाएगा। ये सब जो है इसके मोस्ट इम्पॉर्टेंट Synonyms बनेंगे।